Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील कर रहे होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए करने जा रही हूँ लेट नाइट थॉट रीडिंग। देखेंगे आपके पर्सन के राइट ना आपको लेके क्या थॉट है, उनके मन में आपको लेके क्या कुछ चल रहा है। सो, ये रीडिंग जनरल कलेक्टिव और timeless रहेगी, सभी लोगों के लिए रीडिंग की जा रही है। हो सकता है हर एक से हर एक बात रेजोनेट ना हो, जो बातें आपसे रेजोनेट हो वो रख लेना, बाकी को इग्नोर कर दीजिएगा। रीडिंग से अगर आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। अब अपने पर्सन का नाम तीन बार लीजिए, देखते हैं उनके मन में, उनके दिल में, उनके दिमाग में आपको लेकर राइट नाउ क्या कुछ चल रहा है। So please divine universe angels please help us, please guide us. मुझे बताएं मेरे व्यूवर जिस व्यक्ति को लेकर रीडिंग देख रहे हैं उनके मन में राइट नाउ मेरे व्यूवर्स को लेकर क्या कुछ है, वो उनके लिए क्या महसूस कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं। So we have eight of wands, first card यहाँ पर आता है, फोर ऑफ वेंड की एनर्जी यहाँ पर आई है सेकंड कार्ड में, क्वीन ऑफ सोर्ड की एनर्जी आई है, एस ऑफ कॉइन की एनर्जी है यहाँ पे, we have judgement, ten of cups की एनर्जी है, जस्टिस भी आ चुका है आपके लिए यहाँ पे कार्ड आज, पेज ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आई है, क्वीन ऑफ कॉइन की एनर्जी आई है, we have seven of coin, ठीक है, एट ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आई है हमारे पास, और हमारे पास आ रहा है चैरियट, ठीक है, बॉटम की एनर्जी आ रही है किंग ऑफ कॉइन की। ओके, सबसे पहले व्यूवर्स मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आप जिस व्यक्ति के साथ में डील कर रहे हो, जिस व्यक्ति के साथ में आपका कनेक्शन है, this person is also love you a lot, ऐसी एनर्जी गाइज यहाँ पे मिल रही है। ये व्यक्ति आपको यहाँ पर यही कहना चाहता है या क्या यहाँ पर यही कहना चाहती है कि इसने अगर आपको आपको लेट गो किया है, इसने अगर आपको डिच किया है, इसने अपना अगर कमिटमेंट आपके साथ में ब्रेक किया है, आपको बुरा बहुत लगा है, बहुत ज़्यादा बुरा लगा है, क्योंकि आपकी भी यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ आर्ग्यूमेंट यहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं, मैं आपको वो बताऊंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपके पर्सन की जो एनर्जी है वो यहाँ पे ये देख पा रही हूँ, क्योंकि ये जो व्यक्ति है ना, ये आपको ये कहने की कोशिश कर रहा है या कर रही है कि भाई वो व्यक्ति आपको बहुत प्यार करता है, वो आपके साथ में आज भी कमिटेड है, वो आज भी आप ही को पसंद करता है या करती है, उसके लिए आप भी आज भी आप उनके लिए स्पेशल वन हो, जिसको वो अपनी लाइफ में as a partner, as a king और एज ए क्वीन कहते हैं ना, मेरी रानी, मेरा मेरा तू तू मेरा राजा, इस तरह से। तो ये व्यक्ति भी बस आज भी आपको अपनी उसी एनर्जी में देखते हैं जिस लाइक अ हस्बैंड और वाइफ की एनर्जी में आपके जो पर्सन है वो आज भी आपको देखते हैं और आपको बेहद बेहद पसंद करते हैं। यहाँ तक कि आपके पर्सन की नज़रों में आप एक परफेक्ट पार्टनर हो, लेकिन आप परफेक्ट पार्टनर उनके घर वालों की नज़रों में नहीं हो, आप सोसाइटी की नज़रों में नहीं हो, you are not a right choice, ठीक है, ऐसा यहाँ पे नज़र आ रहा है। यानी कि कहीं ना कहीं आपके बीच में जो।
कहीं ना कहीं मतभेद है जो पैदा यहाँ पे किए जा रहे हैं और ये डिसीजन जो आया है आपके रिश्ते को यहाँ पे एक्सेप्ट ना करने का या रिश्ते को तोड़ देने का, वो इनकी तरफ से नहीं आया है। They are very much in burden, ऐसी एनर्जी गाइज आपका पर्सन मुझे यहाँ पे बता रहे हैं, ठीक है। यानी कि ये जो एनर्जी ना यहाँ पर आपका पर्सन ये बता रहा है कि भाई इनकी लाइफ में आ, कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर है, देखो वो कोई ऐसी एनर्जी है आ, जो कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में रोड़े अटका रही है, जैसे कहते हैं ना राह में रोड़े अटकाना और वो प्रॉब्लम क्रिएट करना। तो ये एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे दिख रही है, this could be a mother energy. तो ये इनकी मदर हो सकती हैं, इनकी कोई बड़ी सिस्टर हो सकती हैं, कोई डाइवोर्सी एनर्जी गाइज यहाँ पे मुझे फील हो रही है, कोई ऐसी एनर्जी जो कि कहीं ना कहीं जिसके लिए रिश्ते में प्यार क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, उसके लिए और चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, मतलब मनी मैटर ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, ठीक है। यानी कि मेरा बेटा अगर अच्छा कमाता है तो भाई सामने वाली भी अच्छा कमाती हो या अच्छे बैकग्राउंड से, अच्छे परिवार से हो, समथिंग लाइक दैट, कुछ इस तरह की एनर्जी जहाँ पर आ, मतलब उसके लिए ये चीज़ें मैटर करती हैं, मतलब सेम सोसाइटी से हो या सेम रिलीजन से हो, सेम कास्ट से हो, ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं नज़र आती हैं। मतलब कहीं ना कहीं एक अपना प्रोस्पेक्टिव है जो इस फीमेल को आपका जो रिलेशन है वो पसंद ना करने के लिए कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना उकसाता है। तो ये व्यक्ति की जो एनर्जी है, ये एक ऐसी एनर्जी है जो एक मुझे फेमिनाइन एनर्जी ही ज़्यादा फील हो रही है, ठीक है। इसके अंदर मस्कुलाइन एनर्जी ज़्यादा, यानी कि कहीं ना कहीं इस फीमेल की आपके परि आपके पर्सन के परिवार में ज़्यादा चलती है। यानी कि आप ऐसा समझ लिया अगर इनके घर में कोई मेल भी है तो उस मेल की नहीं चलती, इनकी इनकी ये फीमेल की एनर्जी चलती है। इन्होंने जो डिसीजन ले लिया वो ले लिया और वही डिसीजन कहीं ना कहीं फाइनल है, फुल एंड फाइनल है और उसको कोई बदल नहीं सकता, चाहे कोई कितना एड़ी चोटी का जोर लगा ले। आपके पर्सन ने यहाँ पे ऐसा नहीं इस कनेक्शन के लिए एड़ी चोटी का जोर नहीं लगाया, बेशक लगाया, बहुत लगाया है। उन्होंने उनको समझाने की बहुत कोशिश की। जब आपका पर्सन यहाँ पर यही सोच रहा है यार वो कैसा क्या करे, क्योंकि आज भी आपका जो पर्सन है ना व्यूअर्स, वो इस रिश्ते को लेके आज भी कहीं ना कहीं वो आपको ये कह रहा है कि यार मैं तो तुमसे आज भी शादी करना चाहती हूँ, ये शादी करना चाहता हूँ, या फिर ये कहो मैं आज भी तुम्हारा हूँ, या फिर मैं आज भी तुम्हारी होना चाहती हूँ। उनका जो फैसला है व्यूअर्स वो आज भी यही है कि तुमसे बेहतर ना उनको कोई मिल सकता है, ना उनको कोई लाइफ पार्टनर आपको मतलब आप जैसा कोई हो सकता है। तो आज भी आज आप आज भी राइट नाउ भी आपके जो पर्सन है इस कनेक्शन में इस फीमेल से आपके इस रिश्ते को लेके मुझे यहाँ पे बातचीत करते हुए नज़र आ रहे हैं, उनको ये चीज़ें समझाते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। इस कनेक्शन की जो गहराई है उसको बताते हुए नज़र आ रहे हैं। वो ये भी कह चुके हैं कि भाई मैं उसके साथ में कमिटेड हूँ या मैं उसके साथ में शादी कर चुका हूँ, लेकिन मतलब एक तरह की ऐसी एनर्जी जहाँ पर आप लोग की मुझे सिक्रेटिव मैरिज तक नज़र आ रही है, यानी कि आप उनसे हो सकता है सीक्रेटली मैरिज कर चुके हो, लेकिन वो मैरिज को कहीं ना कहीं मे बी मंदिर में या फिर किसी कहीं और पे किसी और तरीके से, लेकिन ऐसा नज़र आ रहा है कि इन्होंने कहीं ना कहीं एकदम से बीच में आकर के आपका जो रिश्ता है वो ख़राब यहाँ पे कर दिया है, उसको एक्सेप्ट नहीं किया है। और आपके जो पर्सन है व्यूअर्स, उन्होंने ये जो डिसीजन लिया है आपको आपको सेक्रीफाइस करने का बोल सकते हैं। देखो सेक्रीफाइस ये व्यक्ति नहीं करना चाहता, सेक्रीफाइस मतलब आप कोई चीज़ नहीं हो जिसको सेक्रीफाइस कर दिया, किसी और के लिए छोड़ दिया, नहीं। ये व्यक्ति आपको किसी और के लिए कैसे छोड़ सकता है जब वो आपको इतना पसंद करता है तो, ठीक है। सेक्रीफाइस करने का मतलब ही यही है कि वो आपको किसी और के लिए फिर अलाउ करे कि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ो, अपनी लाइफ में कोई और पार्टनर लेके आओ। ये व्यक्ति ऐसा नहीं चाहता पहली बात तो कि आपकी लाइफ में कोई और व्यक्ति आए और उसके साथ में आपकी मैरिज हो या फिर आप किसी और के साथ में अपनी ज़िंदगी को अलाइन करो। नहीं, ये व्यक्ति ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता। ये तो कहीं ना कहीं आज भी आप ही को ही कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में देखना चाहता है या फिर आप ही के साथ में रिश्ता जो है वो रखना चाहता है। आपका जो पार्टनर है, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है। देखो जैसा मुझे कंफर्टेबल लग रहा है मैं वैसा ही यहाँ पे बोल रही हूँ। आपका पर्सन यहाँ पर आपको कह रहा है, ये कह रहा है कि भाई उन्होंने अगर आपको अपनी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस नहीं दी है, आपको आपका अधिकार नहीं दिया है, आपको आपका जो रिश्ते में एक जो नाम है वो अगर नहीं दिया है, तो मतलब ये कहते हैं ना डिससेटिस्फैक्शन की एनर्जी, यहाँ पर यार सब कुछ था, सब कुछ होते हुए भी अचानक से सब कुछ मतलब ख़त्म हो गया। तो आपका पर्सन यहाँ पर आपको यही बोलना चाहता है कि ये उनका फैसला नहीं है, उनको मजबूर किया गया है ताकि वो आपसे दूर हो सकें। उनको आपसे दूर करने के लिए कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना बहुत सारे जतन किए जा रहे हैं, डिसीजन फाइनल डिसीजन है कि मेरा ये डिसीजन है, अगर तुमने मेरे डिसीजन के खिलाफ गए तो तुम्हें इसका जो रिजल्ट है वो देखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर तो ऐसी एनर्जी गाइस मुझे नज़र आ रही है, इसका प्रोज एंड कॉन्स देखना पड़ेगा, ठीक है। जस्टिस की एनर्जी भी आई है ना, मतलब दो साइड है। अगर इन, अगर आपके पर्सन ने उनका डिसीजन अगर माना तो सब कुछ सही है, सब कुछ वेल एंड गुड है। अगर नहीं डिसीजन माना तो डार्क साइड भी है, यानी कहीं ना कहीं कुछ ऐसा देखने को आ, मिलेगा या फिर मिल सकता है, जैसे थ्रेटन करना, धमकी देना कि मैं ये कर लूँगी, मैं वो कर लूँगी, समथिंग लाइक, ठीक है। तो इस तरह की एनर्जीज कहीं ना कहीं हम आपके पर्सन की तरफ उनकी लाइफ में होता हुआ देख रहे हैं, जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा राइट नाउ जो ऐसा नज़र आ रहा है कि इनकी लाइफ में आपके रिश्ते को लेके बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है। और बातचीत नहीं कहूँगी यहाँ तो बहुत ज़्यादा चीज़ें मतलब कहते हैं ना एकदम से बहुत रैपिडली चीज़ें हो रही हैं, बहुत ज़्यादा। बातचीत एक नॉर्मल वे में होती है और एकदम से किसी पे दागना, चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करना, that is a different thing. तो ऐसा नज़र आ रहा है कि इनके ऊपर अपना जो डिसीजन है वो यहाँ पे थोपा जा रहा है आपके पर्सन के ऊपर। उनको कहीं ना कहीं मतलब ऐसा नज़र आ रहा है जैसे इस प्यार को बदला जा रहा है, प्यार को बदलने की कोशिश पूरी पूरी की जा रही है, जबकि आप लोग एक दूसरे के साथ में डिवाइन काउंटर पार्ट हो, एक दूसरे के लिए ही बने हुए हो। ऐसी एनर्जी गाइस यहाँ पे नज़र भी आती है, यानी जैसे कहते हैं ना किंग एंड क्वीन की एनर्जी जो जो मैं यहाँ बता रही थी, और आपका पर्सन आपको इसी एनर्जी में यहाँ पर आपके लिए महसूस भी करता है, देखता भी है। मतलब उनके लिए आप उनके लिए just like made for each other, उनकी सोच आपकी सोच बिल्कुल सेम है, दोनों एक सो, सोच के हो, दोनों एक तरह की मे बी एकेडमिक बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो, सेम स्टडी करी हुई है, ऐसा भी यहाँ पे नज़र आ रहा है। मतलब उनको uh, आप एक परफेक्ट पार्टनर लग रहे हो, आप ऐसा नज़र आ रहा है मुझे, ठीक है। आप एक ही कंपनी में हो सकता है काम करते हो, एक ही सोसाइटी से बिलोंग करते हो, ऐसी भी एनर्जी गाइस यहाँ पर है, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में बहुत सारी सिमिलैरिटीज़ है, आप दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते हो, एक दूसरे के साथ में आप लोगों हो सकता है वर्क प्लेस पे एक ही प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो या फिर एक ही ऑफिस पे एक ही वर्क एक ही फ्लोर पे काम कर रहे हो, ऐसी भी एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे दिख रही है। मतलब कहीं ना कहीं सब कुछ आप दोनों के बीच में सब कुछ बेहतर होते हुए भी, आप दोनों को एक दूसरे के साथ में बेहतर एक फ्यूचर देखते हुए भी कहीं ना कहीं ये जो फीमेल है ये इस कनेक्शन में जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे क्रिएट कर रही है और इसी वजह से आपका जो कनेक्शन है वो यहाँ पे स्ट्रगल को फेस करता हुआ देखता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है। लेकिन मैं यहाँ पर आपके पर्सन को भी देख रही हूँ, जैसे ये व्यक्ति जो है इतनी आसानी से यहाँ पर मुझे ऐसा नज़र आ रहा है, आपको बोल तो चुके हैं, ठीक है, या आपको बोल तो चुके हैं यार ये घर वाले नहीं मान रहे हैं, या फिर कहीं ना कहीं उनका जो फैसला आपको अवॉइड करने का, अगर ये धीरे धीरे आपको अवॉइड कर रहे हैं तो उसकी एक एक ही रीज़न है कि इन घर में, इनके परिवार में बहुत सारी चीज़ें रैपिडली हो रही हैं और this person can't handle right now, ऐसा एनर्जी का यहाँ पे है। तो इसीलिए आपके जो पर्सन आपसे अगर डिटैचमेंट भी बना रहे हैं या फिर आपको फ्रिक्वेंटली आपसे कनेक्ट नहीं हो रहे हैं, तो पीछे बैकग्राउंड में जो चीज़ें चल रही हैं ना वो कहीं ना कहीं इसके पीछे हैं। लेकिन आपका जो पर्सन है वो फिर भी व्यूअर्स आपको अपने से दूर होता हुआ नहीं देख रहा है। आपका पर्सन आपको ये कह रहा है कि हो सके थोड़ा सा और इंतज़ार करो, क्योंकि वो आपके बिना नहीं रह पाएगा, क्योंकि वो आपको एक शेयरिंग एनर्जी में नहीं देख सकता, पहली बात तो, ठीक है। उसके लिए आप उसके लाइफ पार्टनर बन चुके हो, लोगों की नज़रों में हो नहीं हो, इसलिए इस चीज़ों को ज़्यादा आपके पर्सन यहाँ पे मैटर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन वो कहीं ना कहीं कोशिश ये करें कि भाई ये जो एनर्जी है ये उसको कंट्रोल में लेके आ जाए। अगर ये एनर्जी कंट्रोल में आती है, अगर ये अलाउ करती है, तो डेफिनेटली इस कनेक्शन में जो आपकी डिज़ायर है, जो आपकी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि आप भी एक एक्सपेक्टेशन लेके इस कनेक्शन में बैठे हुए नज़र आ रहे हो, ठीक है, कि यार होगा, अब ये व्यक्ति जो मैं चाहती हूँ, मैं चाहता हूँ वो मुझे देगी, क्योंकि मैंने भी एफर्ट लगाए, ऑब्वियसली इस कनेक्शन के ऊपर बहुत एफर्ट लगाया है, बहुत कुछ किया है, लेकिन अभी चीज़ें नहीं होती हुई नज़र आ रही है। तो इससे कहीं ना कहीं आप भी यहाँ पर डिसअपॉइंट हो रहे हो कि यार क्या करें, व्यक्ति सामने वाला भी एफर्ट लगा रहा है, आप भी लगा के देख चुके हो, नई चीज़ें हो पा रही हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे इसी चीज़ों में आप लोग मुझे उलझे हुए ज़्यादा नज़र आ रहे हो। आपका पर्सन भी उलझा हुआ है, डेफिनेटली वो उलझा हुआ तो होगा ही, क्योंकि आप उनके लिए बहुत ज़रूरी हो, बेशकीमती हो, ऐसा नज़र आ रहा है कि इतने कोई कुछ चीज़ों की कीमत नहीं लगाई जा सकती, कुछ अनमोल होते हैं, आप उनके लिए वही अनमोल एक रिश्ता हो, एक एक पर्सन हो जिसको वो ऐसे ही अपनी लाइफ से जाने थोड़ा ना देंगे। तो ऐसी एनर्जी गाइज यहाँ पे बेशक आपके पर्सन, देखो यहाँ पे चीज़ें फॉर अ टाइमिंग डिस्टर्ब होती हैं, लेकिन डिस्टर्बेंस के साथ साथ कुछ ना कुछ नई तलाश भी की जाती है, नई अपॉर्चुनिटीज़ की, या फिर नए रास्ते खोजे जाते हैं। तो वही उसी में आपका जो पर्सन का जो दिमाग है यहाँ पे वो उलझा हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर और क्या है आपके लिए। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं, गाइड करें, वो इनके लिए क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, इनके पार्टनर इस रिश्ते के लिए, वो इस रिश्ते के लिए और क्या करने की कोशिश करें अपनी तरफ से, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं। इंटेंसिटी की एनर्जी आ रही है। देखो उन्होंने इस कनेक्शन को हल्के में नहीं लिया हुआ है, उन्होंने इस कनेक्शन को पूरे जोर शोर से, जैसे कहते हैं ना कि यार वो इस कनेक्शन में एफर्ट लगा रहे हैं अपनी तरफ से।
उनके लिए प्रायोरिटी बेसिस पे ये कनेक्शन है। वो आपके साथ में एक रिश्ता प्रोजेक्ट करते हैं। यस yes, वो आपके साथ में कहीं ना कहीं एक रिश्ता देखते हैं, उनको आप अपनी लाइफ का एक ड्रीम पार्टनर ही नज़र आते हो। बहुत कुछ आपके पर्सन के दिल दिमाग में इस वक्त आपको लेके चल रहा है। आपके पर्सन कहीं ना कहीं व्यूवर्स यहाँ पर आपको देखो एक बार मना कर चुके हैं, यानी कहीं ना कहीं उन्होंने सरेंडर तो किया हुआ है या फिर जो भी है प्रेशर में आ गए आपके पर्सन, आपका वो दिल दुखा चुके हैं आपको इग्नोर करके। आप उनके लिए आपकी डिवाइन काउंटर पार्ट हो, ट्रू लव हो, और प्रोजेक्ट भी आपके पर्सन आपको इसी एनर्जी के साथ में कर रहे हैं। तो आपका जो पर्सन है व्यूवर्स वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि यार वो मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ में इग्नोरेंस दिखाई है या तुम्हें इग्नोर किया है या फिर तुम्हारे साथ में इनजस्टिस किया है, लेकिन प्रेशर में किया, शायद तुम मेरी स्थिति नहीं समझ पाई या नहीं समझ पाए और वो आपको अपनी स्थिति नहीं समझा पाए, ठीक है। तो यहाँ पर व्यूअर्स आपका जो पर्सन है ना वो यहाँ पर ये कहना चाहता है कि भाई वो कहीं ना कहीं उनकी बातों में आ गए थे। यस, वो उनकी बातों में आ गए थे, उनको एक समय पे ऐसा लगने लगा था कि वो सही कह रहे हैं और उनको वही करना चाहिए, दैट इज़ राइट, और वही रॉन्ग है उनके लिए, उनके हिसाब से चीज़ें गलत कर रहे हैं वो, उनको ये चीज़ें लगी और इसी वजह से उन्होंने आपके साथ में ये सब कुछ किया। लेकिन फिर भी आपका जो पर्सन है वो यहाँ पे ये कहना चाहता है कि देखो अभी उनके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी है। ट्रांसफॉर्मेशन की एनर्जी यहाँ पे क्या बता रही है कि व्यक्ति जिस सोच में आ गया था, जिस तरह की सोच उनके दिमाग में डाल दी गई थी इस कनेक्शन को लेके, अभी फिर से ट्रांसफॉर्मेशन है, यानी उनकी सोच जो है आपको लेके, इस रिश्ते को लेके बदल रही है। वो व्यक्ति जो इस रिश्ते को ही गलत मान बैठे थे, आपके साथ में रिश्ते को गलत मान बैठे थे, ठीक है, आज वही इस रिश्ते को जस्टिफाई कर रहे हैं, सही मान रहे हैं। उनके लिए रिश्ता बेहद बेहद ज़रूरी है और बेशकीमती। अगेन ये वाली बात बोलूँगी क्योंकि आपका जो पर्सन आज आपसे आपसे ये कह रहा है कि सबसे पहले इंटेंसिटी दिखा दी उन्होंने, ठीक है, यानी वो प्यार को अपना पैशन बना रहे हैं, प्यार में फाइट हो रही है, प्यार को लेके फाइट हो रही है, प्यार के लिए चीज़ें की जा रही हैं, प्यार पाने के लिए चीज़ें की जा रही हैं, प्यार में आगे बढ़ने के लिए चीज़ें की जा रही हैं। तो आपका पर्सन ये बोल रहा है कि I am struggling for this connection, in this connection and for this connection, दोनों एनर्जी गाइज यहाँ पे है, क्योंकि वो इस कनेक्शन में आना चाहते हैं तो दोनों ही चीज़ें कहीं ना कहीं चलेंगी। उनकी लाइफ का अपना पर्सनल इश्यूज़ को लेके स्ट्रगल चल रहा है, क्योंकि भाई पर्सनल इश्यूज़ ही कही जाएंगे, क्योंकि उनकी लाइफ में जो हो रहा है, जो कहीं ना कहीं क्रिएट किया जा रहा है, वो एक माइंड वॉश की एनर्जी, जैसे कहते हैं ब्रेन वॉश करना, आपके पर्सन का ब्रेन वॉश तक किया गया, ऐसी एनर्जी गाइज यहाँ पर आई है। और प्रेशराइज तो ऑब्वियसली किया ही गया है, ठीक है। तो इसी वजह से आपके पर्सन आपके साथ में कहीं ना कहीं गलत कर बैठे और इसी बात को लेके आपका पर्सन यहाँ पर आपको सॉरी भी बोल रहा है कि हाँ उससे गलती हो गई, वो चीज़ें मतलब नहीं समझ पाए। तो ये एनर्जी गाइज यहाँ पर आपके पर्सन की तरफ से राइट नाउ मिलती हुई नजर आ रही है। तो यस, आपके पर्सन की लाइफ में इस समय बहुत कुछ चल रहा है, उनकी लाइफ में, उनकी पर्सनल लाइफ में, उनके घर में, उनके परिवार में चीज़ें बहुत ज़्यादा उलझी हुई हैं, आर्ग्यूमेंटेटिव एनर्जी है, अचानक से चीज़ें जैसे बिगड़ती हुई सी नज़र आ रही हैं आपके पर्सन को, मतलब उनकी आंखें ओपनिंग भी हो रही हैं। ये आई ओपनिंग की एनर्जी भी, क्योंकि judgement and ten of cups की एनर्जी भी आई है, ये आई ओपनिंग भी करता है, यानी इंसान को कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि आप उनकी लाइफ में पहली बात तो आए ही क्यों। ये एक पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है आप लोगों का, ऐसा एनर्जी गाइज यहाँ पे, ऐसी एनर्जी है यहाँ पे, क्योंकि आप लोगों की जो एनर्जी है ना वो ये बताती है कि आप लोग पास्ट लाइफ में भी हस्बैंड वाइफ रह चुके हो, ठीक है? क्योंकि एनर्जी ही यहाँ पर आप लोगों को हस्बैंड वाइफ की तरह ही दिखा रही है। तो आपका पर्सन भी आपको हस्बैंड वाइफ मानता है, पास्ट लाइफ के भी आप लोग हस्बैंड वाइफ हो सकते हो, इस जन्म में बस एक दूसरे के साथ में कनेक्ट होने को लेकर स्ट्रगल कर रहे हो, राइट? तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपके पर्सन को देखो फील हो रही हैं कि यार उनको आपके साथ में कोई ना कोई तो बंधन ऐसा है जो सब कुछ ख़त्म होने के बाद में भी, आपको मूव ऑन करने के लिए कहने के बाद में भी वो फिर से आपकी लाइफ में आने की यहाँ पर एक जद्दोजहद में नज़र आ रहे हैं। तो yes, they are struggling in their life, ऐसी एनर्जी है यहाँ पर है और ऑब्वियसली आप ही के लिए यहाँ पे कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें हो रही हैं, ठीक है? तो चलिए कुछ और मैसेज आपके लिए यहाँ पे देखते हैं। So please divine universe angels मुझे बताएं मेरे Viewers के लिए और क्या इनके पार्टनर की तरफ से मैसेजेस हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स गाइड करें। हम्म, कहीं ना कहीं हर्ट हो रहे हैं इस समय आपके जो पर्सन है, राइट? और कुछ हर्ट मतलब आपने भी कहीं ना कहीं इनको कर दिया है रूडनेस की वजह से, क्योंकि आपके साथ में इन्होंने अचानक से अपने संबंध जो है ब्रेक कर लिए या फिर अचानक से आपके साथ में इग्नोरेंस डाल दी। तो ये चीज़ें भी हुई हैं जिसका जहाँ पर आपने भी इनकी तरफ को गुस्सा दिखा दिया होगा। यहाँ पर आपके पर्सन कह रहे हैं कि भाई वो इस कनेक्शन को लेके मतलब कहीं ना कहीं सीरियस है राइट नाउ. हो सकता है पहले नहीं थे लेकिन अभी तो सीरियस यहाँ पे ना कहीं ना कहीं आपके पर्सन यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। यस, आपके पर्सन यहाँ पर आपकी जो है केयर कर रहे हैं। यस, आपके पर्सन आपकी केयर करते हैं, उनको आपकी फ़िक्र होने लगी है कहीं आप उनसे दूर ना हो जाओ। ये एनर्जी गाइस यहाँ पर है। वो आपकी लाइफ में वापस से आना चाहते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं आपसे चाहते हैं कि आप उनको एक्सेप्ट ही करना यार, उनको रिजेक्ट मत कर देना, क्योंकि वो फाइट ही आप ही के लिए कर रहे हैं। आपके पर्सन को आप हर जगह फील हो रहे हो, उनकी लाइफ में उनको चारों तरफ आप ही आप नज़र आ रहे हो। आपके पर्सन आपको देखने के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बेताब की एनर्जी लेके यहाँ पर आए हैं। आपके पर्सन यहाँ पर ये कह रहे हैं कि भाई उनके पास में कोई चांस नहीं था, इसीलिए उन्होंने आपको आ, कोई चॉइस नहीं थी, चांस नहीं, कोई चॉइस नहीं थी, इस वजह से उन्होंने आपको लेट गो किया। आपके पर्सन आपको बहुत प्यार करते हैं और और ये आपके पर्सन यहाँ पे ये भी चाहते हैं कि देखो वो ये भी फील करते हैं कि आप भी उन्हें प्यार करते हो, वो ये चीज़ें आप उनको दिखा नहीं रहे हो लेकिन वो फील कर रहे हैं। तो ये अगर आप उनको ये दिखा रहे हो कि आप उनको इग्नोर कर रहे हो तो ये चीज़ें उनको हर्ट कर रही हैं, लेकिन वो ये जानते हैं कि आप उनको इग्नोर ऐसे ही नहीं कर रहे हो। आपके पर्सन देखो आपसे मूव ऑन नहीं हो रहे हैं, लेकिन वो ये देख रहे हैं कि आप उनसे मूव ऑन हो रहे हो, तो आप उनको इस तरह से इग्नोर मत करो। पहली बात तो आपके पर्सन आपकी इग्नोरेंस को यहाँ पे नहीं झे-, झेल पा रहे हैं, ऐसी एनर्जी गाइस यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। तो वो व्यक्ति आपकी लाइफ में यहाँ पे वापस से आना चाहते हैं और यही कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में भी चल रहा है कि वो आप ही को पाने के लिए यहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं। तो ये है Viewers reading आप लोगों के लिए। अगर ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई है तो please like share and subscribe करिएगा। पर्सनल रीडिंग के लिए Viewers आप वीडियो में दिए नंबर पे अप्रोच कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। टिल देन अपना ध्यान रखें, खुद को हील रखें, पॉजिटिव रखें। So bye, take care.